दोस्तों, अभी आप मेरी स्क्रीन पे एक website देख रहे हैं, मैं आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करके दिखा देता हूं। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारी एक नई website है। और मैं आपको बता दूं, ये जो आप website मेरी स्क्रीन पे देख रहे हैं ना दोस्तों, ये website हमने बनाई है हमारा एक नया ई कॉमर्स बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए। और दोस्तों अगर आप इस website को थोड़ा ध्यान से देखोगे ना, तो ये दोस्तों पूरी की पूरी एक प्रोफेशनल ई कॉमर्स website है जो आपको अमेजन फ्लिपकार्ट की तरह लगेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों पता है क्या है, ये जो अभी आप ई कॉमर्स website देख रहे हैं ना, इस प्रोफेशनल ई कॉमर्स website को हमने बनाया है सिर्फ एक दिन के टाइम में। और अगर आप देखोगे इस website को ध्यान से, तो हमने इसमें पूरा का पूरा जो वर्क है वो प्रोफेशनल तरीके से किया। तो अगर आप दोस्तों ये सोच रहे हैं कि इस website के बारे में मैं आपको इस वीडियो में क्यों बता रहा हूं, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, इस website के बारे में इस वीडियो में आज मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप भी दोस्तों अपने बिजनेस को शुरू करने के लिए, या तो आप ई कॉमर्स का बिजनेस शुरू कर रहे हैं या फिर दोस्तों आप कोई और बिजनेस शुरू कर रहे हैं, तो आप अपने बिजनेस को शुरू करने के लिए आप दोस्तों खुद अपने हाथों से अपनी एक website को कैसे डिजाइन कर सकते हैं। इस वीडियो में आज मैं आपको दोस्तों website design करने का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है, इस वीडियो में आज मैं आपको समझाने वाला हूं और वीडियो के अंदर मैं आपको एक प्रैक्टिकल website बना के भी दिखाने वाला हूं। अगर इस वीडियो को आप शुरू से लेके एंड तक पूरा देख लोगे तो डेफिनेटली मैं आपको गारंटी देता हूं इस चीज की कि आप अपने हाथों से खुद भी अपनी website को आसानी से डिजाइन कर पाओगे। और एक और बात दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस वीडियो में आज मैं आपको website बनाने का जो तरीका या स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताने वाला हूं। अगर आप इस मेथड को फॉलो करोगे तो आपको website बनाने के लिए किसी भी प्रकार के नॉलेज की, किसी भी प्रकार की कोडिंग स्किल्स की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। आप इस वीडियो को बस पूरा देख लो, डेफिनेटली आप 100% खुद की website design करना सीख जाओगे। तो अगर आप भी दोस्तों रेडी हैं खुद की website बना के अपना बिजनेस ऑफलाइन से लेके ऑनलाइन ले जाने के लिए और website बना के पैसे कमाने के लिए, तो ये वीडियो आप सब लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखना। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल digital marketing guruji पे पहली बार आए, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मैं आपसे बोलना चाहूंगा दोस्तों इस चैनल को मिस मत करना, सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस चैनल पे मैं आपके लिए डालता रहता हूं डेली नॉलेजेबल वीडियोस जिनको आप देख सकते हैं और इन वीडियोस को देख के आप अपना नॉलेज और स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले आप अगर website बनाना चाहते हैं अपने बिजनेस के लिए दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं website बनाने के लिए आपको कुछ रिक्वायरमेंट्स भी जरूरी है। देखिए मैं आपको वर्ड फाइल के ऊपर लेके आता हूं और यहां पे आप देख सकते हैं अगर हम कोई website बना रहे हैं तो website बनाने के लिए आपको किस किस रिक्वायरमेंट्स की जरूरत है। पहले तो देखिए दोस्तों अगर आप website बना रहे हैं तो आपको एक डोमेन नेम चाहिए होगा। अब डोमेन नेम का मालूम है, पता है क्या होता है? डोमेन नेम होता है बिजनेस नेम। जैसे अगर आपने देखा होगा दोस्तों इंटरनेट पे बहुत सारी website चलती है, जैसे अमेजन का नाम सबने सुना होगा, तो Amazon dot com.
ये क्या है दोस्तों, एक डोमेन नेम है और डोमेन नेम ही क्या है, business नेम है। कैसे परचेज करोगे, कौन सी कंपनी से परचेज करोगे, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। उसके बाद दोस्तों अगला रिक्वायरमेंट है, आपको एक होस्टिंग भी परचेज करनी पड़ेगी। देखिए दोस्तों होस्टिंग किसको बोलते हैं, अगर हम बात करें दोस्तों, अगर हम कोई घर बनाते हैं तो घर बनाने के लिए जमीन का होना जरूरी है। अगर घर बनाने के लिए जमीन हम नहीं लेंगे तो घर बनाएंगे कहां। उसी प्रकार से दोस्तों अगर आप इंटरनेट पे website बनाना चाहते हैं, अपने business को ऑफलाइन से ऑनलाइन लेके जाना चाहते हैं, तो आपके पास इंटरनेट पे स्पेस यानी कि मेमोरी कार्ड होना चाहिए और उसी को दोस्तों हम होस्टिंग बोलते हैं। ठीक है, तो अगला रिक्वायरमेंट है आपके पास होस्टिंग होनी चाहिए। इसको कैसे परचेज करोगे, कौन सी कंपनी से परचेज करोगे, कौन सी आपको परचेज करनी है, कौन सी बेस्ट आपके लिए रहेगी, इस वीडियो में आज को आपको बताऊंगा और परचेज करके भी दिखाऊंगा। चलिए अगला रिक्वायरमेंट आप समझ लेते हैं और ये है दोस्तों आपका थीम। देखिए दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वर्डप्रेस website आप कैसे बनाओगे और वर्डप्रेस website बनाने के लिए आपको थीम की जरूरत पड़ेगी। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप वर्डप्रेस में पेड थीम का भी इस्तेमाल कर सकते हो और फ्री थीम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये दोस्तों website बनाने का पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है। तीन स्टेप आपको कंप्लीट करनी पड़ेगी रिक्वायरमेंट और आप अपनी website को डिजाइन कर सकते हैं। अब देखिए तीनों रिक्वायरमेंट आप कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपको website सेटअप करना पड़ेगा, यानी कि बनाना पड़ेगा, और वो आप कैसे बनाएंगे इस वीडियो में अब मैं आपको बताने वाला हूं। तो यहां से थोड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला वीडियो, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। देखिए सबसे पहले website बनाने के लिए हमारे पास जो रिक्वायरमेंट है वो हम कंप्लीट करेंगे और वह दोस्तों हमारे पास डोमेन नेम। देखिए डोमेन नेम दोस्तों वैसे तो चाहे हम लोग गॉडैडी से खरीद सकते हैं, उसके अलावा भी आपको काफ़ी सारी कंपनीज मिल जाएंगी, आप वहां से खरीद सकते हैं। और डोमेन नेम के बाद हमें होस्टिंग की जरूरत पड़ेगी। लेकिन इस वीडियो में मैं आज आपको एक तरीका बताने वाला हूं जो आपके लिए और भी यूजफुल रहेगा। देखिए दोस्तों वैसे तो हम डोमेन नेम अलग कंपनी से खरीद सकते हैं और होस्टिंग हम अलग कंपनी से खरीद सकते हैं, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं मेथड कि आप दोनों एक ही जगह से खरीदो और दोनों को अगर आप एक जगह से खरीदोगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा और आपको आसान भी रहेगा इन दोनों को सेटअप करने में। तो हम दो रिक्वायरमेंट एक साथ कंप्लीट करने वाले हैं। हम डोमेन नेम और होस्टिंग दोनों एक साथ परचेज करेंगे और उसके बाद इनको सेटअप करने में हमें आसानी होगी। तो देखिए हम क्या करेंगे दोस्तों, गूगल पे चलते हैं और सबसे पहले आप यहाँ पे गूगल सर्च कर लो। ठीक है, मैं यहाँ पे देखिए गूगल सर्च कर लेता हूँ क्योंकि मैं पूरा काम प्राइवेट विंडो में आपको दिखा रहा हूँ। अब देखिए गूगल सर्च करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको डोमेन नेम और आपको होस्टिंग परचेज करनी पड़ेगी। तो देखिए उसके लिए भी मैं आपको कुछ बातें बताना चाहूंगा सबसे पहले, ताकि आप अगर कोई भी डोमेन नेम या होस्टिंग परचेज कर रहे हैं तो आप कोई गलत होस्टिंग या कोई गलत कंपनी से डोमेन नेम परचेज नहीं कर ले, इसलिए ध्यान से सुनना। देखिए सबसे पहले अगर आप किसी भी कंपनी से डोमेन नेम होस्टिंग परचेज कर रहे हैं तो मैं आपको बोलूंगा कि जिस कंपनी से आप परचेज कर रहे हो वो इंडिया में सर्विस प्रोवाइड करनी चाहिए। जैसे डॉट इन पे आप देख सकते हैं, जैसे गॉडैडी डॉट इन। दूसरा एक और पॉइंट है दोस्तों और वो है कस्टमर केयर।
देखिए, आप अगर कोई भी डोमेन नेम या होस्टिंग परचेज करें ना तो हो सकता है आपको प्रॉब्लम आ जाए website design करने में। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप अगर प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो आप जिस कंपनी के साथ काम कर रहे हैं ना, उस कंपनी के सपोर्ट से आप बात कर सकते हैं। तो आपके लिए एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आप जिस कंपनी से डोमेन नेम होस्टिंग परचेज कर रहे हो उसका कस्टमर केयर नंबर भी होना चाहिए, ताकि आप उनको कॉल कर सको और जो भी प्रॉब्लम हो आप उनसे मिलके सॉल्व करवा सकें। एक और सबसे इंपॉर्टेंट है, आप अगर दोनों चीज़ कहीं से ले रहे हैं डोमेन होस्टिंग, तो आपको डिस्काउंट भी मिलना चाहिए। अगर आप डिस्काउंट आपको मिलेगा तो फिर दोस्तों आप अपना जो डोमेन होस्टिंग है वो कम कॉस्ट में ले सकते हैं। अब देखिए, इस वीडियो में आज मैं आपको, वैसे तो बहुत सारी कंपनियां हैं, लेकिन इस वीडियो में आज मैं आपको एक ऐसी कंपनी के बारे में बताने वाला हूं जो तीनों पॉइंट्स पे खरा उतरने वाली है। मतलब वो इंडिया में भी सर्विस प्रोवाइड करती है, इंडिया में भी नंबर वन है, आपको कस्टमर केयर सपोर्ट भी मिलेगा 24 आवर्स और डिस्काउंट भी मिलेगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके विजिट कर सकते हैं। मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूं दोस्तों, वह है दोस्तों ब्लू होस्ट। ठीक है, मैंने यहाँ पे ब्लू होस्ट टाइप किया और अब आपको सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च बटन पे क्लिक करोगे, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इस पे विजिट कर सकते हैं। आप देखिए, जैसे दोस्तों आप लिंक सर्च बटन पे क्लिक करोगे, आप ये देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने ब्लू होस्ट डॉट इन का जो लिंक है वो आपके सामने आ जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, ब्लू होस्ट डॉट इन के ऊपर क्लिक करना है। आप देखिए दोस्तों, मैंने आपको एक चीज बताई थी कि आप जिस कंपनी से डोमेन होस्टिंग परचेज कर रहे हो वो सबसे पहले तो इंडिया में कंपनी होनी चाहिए, यानी कि इंडिया में सर्विस प्रोवाइड करनी चाहिए। तो आप यहाँ पे डॉट इन देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, ब्लू होस्ट इंडिया में भी काम करता है। ठीक है, तो सबसे पहला क्वालिटी मिल गया। दूसरा है इसका कस्टमर केयर नंबर, आप देख सकते हैं 24 आवर्स आपको कस्टमर केयर सपोर्ट यहां से मिलेगा और फास्ट सपोर्ट है। इतनी आसानी से आपको नंबर मिल जाएगा कि जैसे कि आप अपने दोस्त को नंबर मिला रहे हो ना, वैसे आपका सपोर्ट यहां पे आपको मिल जाएगा। और तीसरा एक और वो है दोस्तों डिस्काउंट। यहां पे अगर आप देखेंगे होस्टिंग परचेज करने का ऑफर, तो यहां पे आप देख सकते हैं अभी इनका डिस्काउंट चल रहा है। जो आपको ऑफर मिल रहा था, जो आपको प्लान मिल रहा था 299 में, वो आपको मिलेगा 169 में। तो आपको काफी चीप कॉस्ट में आपको एक बढ़िया होस्टिंग प्लान यहां से मिलने वाला है। ठीक है, तो अब हम दोस्तों अपनी website को बनाने के लिए क्या करेंगे, डोमेन नेम होस्टिंग यहां से परचेज करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए अब आप ब्लू होस्ट पे एक बार विजिट कर चुके हैं और अब आप यहां से डोमेन होस्टिंग कैसे परचेज करेंगे वो आप समझ लीजिए। देखिए यहां पे दोस्तों आपको सिंपली जाना है वर्डप्रेस के ऊपर और जैसे दोस्तों आप वर्डप्रेस पे क्लिक करेंगे, यहां पे देखिए वर्डप्रेस ऑप्शन, होस्टिंग का जो ऑप्शन है वो आपको दिखेगा। सिंपली दोस्तों आपको वर्डप्रेस होस्टिंग के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप वर्डप्रेस होस्टिंग के ऊपर क्लिक करेंगे, आप ये पे देख सकते हैं इनका जो वर्डप्रेस होस्टिंग का पेज है वो आपके सामने ओपन हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले इनके जो मेन मेन पॉइंट्स है जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो आप देख लो। पहले तो देखिए आपको फ्री डोमेन नेम मिलने वाला है फॉर ए वन ईयर। मैंने आपको बोला था ना कि आप जिस भी कंपनी से खरीद रहे हो वो आपको ऑफर देना चाहिए। तो अगर आप ब्लू होस्ट से होस्टिंग परचेज कर रहे हो तो पहला तो आपका डोमेन का पैसा बच गया, और डोमेन नेम आपको बता दूं आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये में मिलता है, तो आपका पैसा बच गया। उसके बाद दोस्तों आपको फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट मिलने वाला, मतलब आप अगर यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये ताला सा देख रहे हैं ना, लोग सा, ये आपको मिलने वाला है एक साल के लिए। फिर दोस्तों इजी टू यूज है, ठीक है, 24/7 आपको सपोर्ट मिलने वाला है। आप प्लान कौन सा है वो आप देख सकते हैं, और उसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पे 30 दिन का मनी बैक गारंटी भी मिलता है। तो आप अगर यूज कर रहे हो ब्लू होस्ट को, आपको लगता है कि ये आपके लिए सही नहीं है, तो आप 30 दिन के अंदर अपना प्लान कैंसिल कर दो और आप अपना पूरा का पूरा पैसा वापस ब्लू होस्ट से ले सकते हो। लेकिन मैं इसको मेरी तरफ से रिकमेंड करूंगा कि मैं अगर कोई भी क्लाइंट का काम कर रहा हूं ना, ये अभी जो वीडियो बना रहा हूं इसके अंदर भी मैं एक क्लाइंट के लिए website बनाऊंगा, ठीक है। तो आप ब्लू होस्ट से हमेशा सर्विस लेना, आपको काफी अच्छा नॉलेज और एक्सपीरियंस यहां से मिलने वाला है। अब देखिए दोस्तों, आप होस्टिंग परचेज करो और एक डोमेन नेम परचेज करो, उसके लिए आप यहाँ पे प्लान देख लो। देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करना है आपको और यहाँ पे सबसे पहले सर्वर चूज करना है। देखिए सर्वर के लिए आपको इंडिया चूज करना है। मैंने आपको बोला था कि इंडिया की कंपनी के साथ हम काम करेंगे, तो यहाँ पे देखिए हमने इंडिया चूज कर लिया। उसके बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देखिए तीन प्लान आपको मिलेंगे, basic, प्लस और रिकमेंडेड यानी कि चॉइस प्लस। अब आपको कौन सा प्लान परचेज करना है वो आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर सकते हैं। मैं आपको बोलूंगा दोस्तों आप ये वाला प्लान यहां से परचेज करना अगर आप मल्टीपल वेबसाइट्स बना रहे हो तो, ठीक है। इन प्लान्स में आपको क्या-क्या मिलेगा वो आप देख सकते हैं। अगर आप दोस्तों सिंगल website बना रहे हैं तो आप ये वेब जो प्लान है वो परचेज कर सकते हैं। देखिए फॉर ब्लॉग और स्मॉल website, यहाँ पे आपको इसका जो प्लान है वो 169 मंथली मिलेगा और ये जो ट्रिम्स है वो दोस्तों 36 मंथ के लिए लागू है। आप इसको यहाँ पे सेलेक्ट करके परचेज कर सकते हैं। आपको डेटा सेंटर इंडिया में मिल जाएगा, एक website का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलने वाला है और उसके साथ साथ दोस्तों आपको यहाँ पे 50 D B S S D store, store मिलने वाला है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिलेगी आपको, 100 प्लस फ्री वर्डप्रेस थीम भी आपको यहाँ से मिलने वाले हैं, एक साल के लिए फ्री डोमेन नेम मिलेगा और उसके साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पे देखिए वर्डप्रेस website बिल्डर के भी देख सकते हैं, जिसमें भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप यहाँ पे देखिए परफॉर्मेंस और सिक्योरिटी को भी देख सकते हैं, जिसमें आपको SSL, automatic daily malware scan, उसके साथ साथ दोस्तों website site dashboard, boosting option मिलेगा और यहाँ पे देखिए website migration, email marketing tools भी आपको मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी यूजफुल प्लान है जो आपके लिए बेस्ट है अगर आप कम कॉस्ट में website और डोमेन नेम परचेज करना चाहते हैं अपनी website को बनाने के लिए। तो दोस्तों आप अगर चाहें तो इस प्लान को परचेज कर सकते हैं और अगर आपको लगता है कि आप एक नहीं मल्टीपल वेबसाइट्स को बनाएंगे तो आप चॉइस प्लस या फिर दोस्तों प्लस प्लान प्लान या फिर दोस्तों आप प्लस प्लान को चूज़ कर सकते हैं। इनमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है वो आप एक बार देख लेना और उसके बाद दोस्तों आप इनमें से कोई भी प्लान परचेज कर सकते हैं। आप देखिए दोस्तों इस वीडियो में आज हम ये वाला जो प्लान है वो परचेज करने वाले हैं, क्योंकि जिस क्लाइंट की मैं website बनाने वाला हूँ उसका सिर्फ एक ही website हम बनाएंगे। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे और जैसे दोस्तों आप सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे हमारे सामने ये जो प्लान है वो सेलेक्ट हो जाएगा। और देखिए आप जैसे प्लान सेलेक्ट करोगे अब आप इस प्लान को परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको डोमेन नेम, होस्टिंग दोनों साथ में मिलने वाला, ठीक है। तो अब आप इसको देखिए कैसे परचेज करेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, पहला तो create a new domain name का और use your own domain name का। अगर आपके पास ऑलरेडी डोमेन नेम है तो आप यहाँ पे डाल के उसको कनेक्ट कर सकते हो, और अगर आपके पास डोमेन नेम नहीं है तो आप यहाँ पे जिस भी नाम से अपना खुद का नया डोमेन नेम लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। आपको डॉट कॉम लेना है, डॉट इन लेना है, या जिस भी आपको जो जिस भी प्रकार का आपको चाहिए वो आप चूज कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों मेरे क्लाइंट का जो भी नेम है डोमेन नेम वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने जो डोमेन नेम मुझे जिस नाम से लेना है उसका मैंने यहाँ पे नाम डाल दिया और यहाँ पे मैंने डॉट कॉम चूज किया। अब आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अगर ब्लू होस्ट के पास ये वाला डोमेन नेम होगा तो वो आपको शो कर जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं डोमेन जो आपने डाला था डॉट कॉम is available, तो जो हमने डोमेन नेम डाला है वो हमारे को मिल रहा है। अब देखिए डोमेन नेम तो आपको मिल रहा है तो ये ऑटोमेटिकली आपका कनेक्ट हो गया है, हमारा सेलेक्ट हो गया है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए अकाउंट इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है, तो इसके अंदर दोस्तों आपको पूरा का पूरा फॉर्म मिलेगा एक होस्टिंग प्लान परचेज करने का। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, ये पूरा का पूरा फॉर्म पहले फिल करेंगे। तो मैं इस फॉर्म को फिल कर लेता हूं और उसके बाद आगे का जो प्रोसेस है वो मैं आपको बता देता हूं। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मैंने मेरा जो फॉर्म है वो कंप्लीट मैंने फिल कर दिया है। अगर आप दोस्तों इस फॉर्म को फिल ढंग से नहीं कर पा रहे हैं और आप होस्टिंग परचेज करने में असफल है, आप नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप ब्लू होस्ट टीम को कॉन्टेक्ट कर लेना, वो आपको गाइड करेंगे, ठीक है। मैं इस फॉर्म को फिल करना वैसे आपको बता देता हूं। सबसे पहले देखिए आपको फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, जो भी आपका business नेम है वो आपको डालना है। डोमेन नेम डालोगे या नहीं डालोगे इसकी कोई जरूरत यहाँ पे नहीं है। कंट्री आपको चूज करना है, आपका जो एड्रेस है वो आपको डालना है। एड्रेस देखिए आपको जो भी जिस एड्रेस से आपको बिल चाहिए वो आपको डालना है। सिटी आपको डालनी है, स्टेट आपको चूज करना है, पिन कोड डालना है, फोन नंबर आपको डालना है जिस भी फोन नंबर से आप अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ईमेल एड्रेस डालना है और अगर आपके पास जीएसटी है तो आप जीएसटी डाल सकते हो। उसके बाद दोस्तों आपको पैकेज का ऑप्शन मिलेगा, तो इसमें आपको देखिए कम से कम आपको 12 मंथ्स के लिए होस्टिंग परचेज करनी पड़ेगी। अगर आप 36 महीने के लिए इसको कर, परचेज कर रहे हैं तो आपको ये और भी सस्ता मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करिए और यहाँ पे देखिए पैकेजिंग का अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा चाहिए तो आप यहाँ पे उसको इंक्लूड कर सकते हैं। टोटल देखिए आपका यहाँ पे हो रहा है three thousand nine hundred fifty rupees और यहाँ पे आपको 18% जीएसटी भी लगने वाला है। तो टोटल अमाउंट अभी हमारा कैलकुलेट होके आएगा यहाँ पे करीब उनचालीस सौ पचास रुपये। अब देखिए पेमेंट ऑप्शन में आपको यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले इसको पे के अंदर आपको टिक करना है और उसके बाद आपको टर्म्स एंड पॉलिसी भी टिक करनी है, आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखिए आपको पेमेंट डालने का जो ऑप्शन है वो आपको आ जाएगा। तो पेमेंट डालने के देखिए दोस्तों मैं इसका इस्तेमाल करूंगा स्कैन एंड पे का। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं और यहाँ पे जनरेट क्यूआर में कर लेता हूं। और दोस्तों मैं क्यूआर की मदद से जो पेमेंट है वो मैं यहाँ पे कर देता हूं। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं मेरा पेमेंट हो गया है और ये अभी प्रोसेसिंग में चल रहा है। और जैसे दोस्तों आपका प्रोसेसिंग कंप्लीट होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं योर परचेज वाज सक्सेसफुल। और देखिए जो भी आपको बिल वगैरह है वो आपको इस मेल आईडी पे जा चुका है। अब देखिए दोस्तों आपका परचेजिंग कंप्लीट होने के बाद अब आपको करना क्या है, अगर आप चाहें तो देखिए यहाँ पे आपको रिसिप्ट भी मिल गया तो डाउनलोड रिसिप्ट पे आप क्लिक कर लेना और जो आपका बिल है या रिसिप्ट है वो आप चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं। मैं देखिए इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों आप इस बिल को डाउनलोड करोगे, अब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखिए आपको इस अकाउंट को सेटअप करना है, आपके होस्टिंग अकाउंट को। तो देखिए अकाउंट आप कैसे सेटअप करोगे, यहाँ पे सबसे पहले क्रिएट योर पासवर्ड का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको क्रिएट योर पासवर्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्रिएट योर पासवर्ड पे क्लिक करोगे, आपको करना क्या है, सबसे पहले देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे अपना जो डोमेन नेम है वो आपको दिखेगा, तो आप इसका जो डोमेन नेम है वो याद रखना, यही आपको यूज करना है अपने इसको अकाउंट को दोबारा से लॉगिन करने के लिए। तो दोस्तों मैं ये डोमेन नेम मैं याद रख लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। पासवर्ड क्रिएट करने के बाद दोस्तों आपको टर्म्स एंड पॉलिसी पे एक्सेप्ट करना है और क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करोगे, आपका जो अकाउंट है वो ब्लू होस्ट के अंदर बन जाएगा। और उसके बाद दोस्तों हम अगला प्रोसेस अब यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो अकाउंट है वो बन गया है। और अब आपको करना क्या है, गो टू लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और जो हमारा अकाउंट था वो हमें दोबारा से यहाँ पे लॉगिन करना है। ये देखिए दोस्तों हमारा डोमेन नेम आ गया। मैं क्या करूंगा, इसको कॉपी करूंगा, न्यू टैब के अंदर पेस्ट कर दूंगा, एंटर बटन पे क्लिक कर दूंगा ताकि मैं इसको भूल नहीं जाऊं। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, जो आपका पासवर्ड आपने बनाया था वो पासवर्ड आप यहाँ पे देखिए डाल दीजिए। तो मैं अपना जो पासवर्ड है वो यहाँ पे डाल देता हूँ और यहाँ पे लॉगिन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप लॉगिन बटन पे क्लिक करोगे, आपका जो ब्लू होस्ट का अकाउंट है यानी कि आपका होस्टिंग पैनल है वो अब आपका लॉगिन हो जाएगा। और जैसे दोस्तों आपका होस्टिंग पैनल लॉगिन होगा, हम अपना होस्टिंग अकाउंट अब यहाँ पे सेटअप करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो पैनल है वो यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। और अब आपको करना क्या है, जो आपका होस्टिंग अकाउंट है वो आपको सेटअप करना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों करना क्या है, सबसे पहले क्रिएट your website के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए आपको करना कुछ नहीं है, स्किप दिस स्टेप के ऊपर आपको क्लिक करना है जो भी आपके सामने आ रहा है। यहाँ पे आप सबसे पहले चूज कर सकते हैं कि किस पर्पज से आप अपनी साइट को बना रहे हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए दोस्तों बिजनेस साइट के ऊपर क्लिक कर दूंगा और उसके बाद दोस्तों अब आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देखिए नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखिए वर्डप्रेस और उसके बाद देखिए दोस्तों आपको करना है क्या, यहाँ पे वर्डप्रेस के ऊपर क्लिक कर दीजिए एंड उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देखिए स्किप this step के ऊपर क्लिक करना है, फिर से दोबारा से इसके ऊपर क्लिक करना है स्किप this step के ऊपर, और फिर से अब आपको लास्ट में करना क्या है, स्किप this step के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोबारा से नीचे से आइए और स्किप this step के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप स्किप करते जाएंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं अब आपका जो होस्टिंग पैनल है वो आपके सामने खुल गया। और यहाँ पे अगर आप माई साइट्स पे क्लिक करेंगे तो दो आपका डोमेन नेम आपने परचेज किया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो डोमेन नेम है यानी कि आपका जो साइट है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइट आपका यहाँ पे बन के अभी रेडी नहीं हुआ, लेकिन आपका यहाँ पे लिस्ट हो चुका है। अगर आप इसको क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपका साइट आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों इस प्रकार से आप अपना पूरा का पूरा एक होस्टिंग परचेज कर सकते हैं। एंड होस्टिंग परचेज करने के बाद दोस्तों आपका जो website बनाने का ये वाला सेटअप आप देख सकते हैं डोमेन होस्टिंग का, ये कंप्लीट हो चुका है और दो स्टेप हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखिए website बनाने के लिए हमारे पास अगला स्टेप है दोस्तों थीम का, वर्डप्रेस थीम का। और वर्डप्रेस थीम परचेज करने के लिए अगर आप चाहें तो दोस्तों खुद की वर्डप्रेस थीम परचेज भी कर सकते हैं, और अगर आपको नहीं परचेज करना तो कोई बात नहीं, आप फ्री थीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे अगर आप मैं आपको बताऊं कि थीम आप कहां से परचेज करोगे, तो अगर दोस्तों आपको खुद की प्रोफेशनल आपको परचेज करनी है तो देखिए आपको यहाँ पे थीम फॉरेस्ट टाइप करना है, और थीम फॉरेस्ट टाइप करने के बाद देखिए दोस्तों आप थीम फॉरेस्ट की website पे विजिट कर सकते हो। इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप विजिट कर सकते हो। एंड आपके बिजनेस के अकॉर्डिंग अगर आप चाहें तो अपनी खुद की एक आ, जो थीम है वो आप जो है आसानी से परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको लाखों प्रकार के थीम्स मिल जाएंगे, जिस भी प्रकार का थीम आपको पसंद है, अच्छा लगता है, वो आप यहाँ से ईजिली परचेज कर सकते हो। तो थीम फॉरेस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके इसको परचेज कर सकते हो। एंड जैसे आप थीम परचेज करोगे हमारा जो तीसरा स्टेप है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि आप यहाँ से थीम परचेज करो, क्योंकि अगर आप यहाँ से कोई थीम परचेज करोगे तो कम से कम आपको पचास साठ डॉलर देने पड़ेंगे एक थीम को परचेज करने के लिए। लेकिन मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि आप यहाँ से थीम परचेज करो, मैं आपको बोलूंगा कि आप स्टार्टिंग में फ्री थीम्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और फ्री थीम्स का इस्तेमाल कैसे आपको करना है और कैसे आप उसके ऊपर website बना सकते हो, मैं आपको इस वीडियो में गाइड करने वाला हूं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और जिस फ्री थीम का हम इस्तेमाल करने वाले हैं वो भी दोस्तों आपके लिए प्रोफेशनल रहेगी, जैसा आप इसमें कस्टमाइज करना चाहें वैसे कर सकते हैं, कोई भी आपको आ, कोई भी आपको बाउंडेशन नहीं रहेगी। तो यहाँ तक दोस्तों आपको कंप्लीट समझ में आ गया है। कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, कुछ पूछना है आपको तो मुझे कमेंट करना, मैं आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश जरूर करूंगा। आप देखिए दोस्तों आप इस website को डिजाइन कैसे कर सकते हो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो डिजाइन करने के लिए दोस्तों अब हम क्या करेंगे, इस website का जो सेटअप है वो हम करेंगे। अब देखिए दोस्तों सेटअप आपको कैसे करना है वो भी मैं इस वीडियो में आपको बता देता हूं, ताकि जो भी आपके डाउट्स है, कंफ्यूजन है वो दूर हो जाए और आप भी अपनी website को बड़ी आसानी से सेटअप कर पाएं। आपको किसी नॉलेज और किसी स्किल्स की जरूरत नहीं पड़ेगी।
देखिए दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में एक और बात बता देता हूं। यहां तक अगर आपने वीडियो देखा तो अभी तक आपका करीब 20 मिनट लग चुका होगा, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि मैं बहुत टाइम इस वीडियो में ले रहा हूं तो आप गलत सोच रहे हैं। मैं आपको इस वीडियो में जो स्टेप बाय स्टेप नॉलेज और जो जानकारी दे रहा हूं ये आपको और कहीं वीडियो में नहीं मिलेगी। तो अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे ना तो डेफिनेटली लाइफ में आप कभी भी खुद website बना सकते हो। आपको कहीं नॉलेज की जरूरत नहीं लेनी पड़ेगी, कोई कोर्स आपको परचेज नहीं करना, आपको कोई कोडिंग नॉलेज की जरूरत नहीं है। बस इस वीडियो को एक बार पूरा देख लेना, आप 100% लाइफ टाइम अपनी वेबसाइट्स को खुद डिजाइन कर पाएंगे, ठीक है। और इस वीडियो के अंदर मैं एक और पार्ट आपके लिए बनाने वाले वा, वाला हूं, क्योंकि इस पार्ट में तो कंप्लीट website बनेगी नहीं, एक और पार्ट आपके लिए बनाऊंगा ताकि आप उस पार्ट को देख सकें और खुद की website design कर सकें, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखना है, ये वीडियो 20-30 मिनट का हो सकता है, लेकिन पूरा वीडियो देख लोगे तो आपका ही फायदा होगा, आप भी खुद की website design कर पाओगे, ठीक है। तो आप इसको देखिए सेटअप कैसे करेंगे। सेटअप करने के लिए देखिए आपको करना क्या है, सबसे पहले देखिए आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सेटअप में आपको देखना है क्या-क्या करना पड़ेगा। देखिए सेटअप में आपको सबसे पहले डोमेन नेम और होस्टिंग आप, आपने जो परचेस किया है ना, इन दोनों को आपको करना क्या है, कनेक्ट करना है। मतलब आपका डोमेन और होस्टिंग का जो सर्वर है वो आपको लिंक करना है। उसके बाद दोस्तों आपने जो थीम परचेज करी है या फिर दोस्तों आप फ्री थीम को भी अगर यूज कर रहे हैं तो आपको थीम इंस्टॉल करनी पड़ेगी। और थीम इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों हमारा काम रहेगा, हम अपनी website को डिजाइन करेंगे और डिजाइन में आपको हेडर, फुटर और पेजेस को डिजाइन करना है, ठीक है। तो ये आपकी website का सेटअप है। अब इसको आप कैसे करोगे इस वीडियो में मैं आपको वो भी बता रहा हूं, ठीक है। तो वीडियो अब आपके लिए और भी इंपॉर्टेंट होने वाला है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा।